सर विया ख़बर देने के लिए आया था इंजॉय और स्टेय अद दे कैम्प जब तक आप लोग यहां पे हैं हमारे हमान बन के रहिएगा ये एक दम से कैसे हुआ इसे महमलों में थोड़ा वक्त लगता है प्रोसेस काफी दिरों से चल रहा है और तो तीन महीं नहीं लग सकते हैं आप लोगों के लिए करनल साइब के तरफ से बड़ा खाना है और साथ ही आप साथ ही आप बताएंगे सर भई आप लोगों ने काफी अर्षते से फिल्म नहीं देखी होगी अब हाली में एक फिल्म है काफी चली है तो खुले मैदान में स्क्रीनिंग करते हैं हो आई आई I can't believe it. You better believe it, Colonel. हमारा मुल्क इतना खराब नहीं जितना कि आप सूचते हैं. Good luck. Thank you, Colonel. No, don't you keep it. You should know the rest of us. No, don't you keep it. शाड़ पंगड़ पाण नूँ जी करदै शाड़ पंगड़ पाण नूँ जी करदै याराने में लेलाए वेख कुडियां दे टोले आए नई मुड़ के जाण नूँ जी करदै कोई रज के जोर लगाये ते साड़ी यारी तोड़ नपाये ए गीत गाण नूँ जी करदै साड़ पंगड़ पाण नूँ जी करदै साड़ पंगड़ पाण नूँ जी करदै साड़ पंगड़ पान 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 नूँ जी करदै कुछ एक बाते फिल्मों में अच्छी लगती है अबन बॉइस लुषक जाले अच्छी लगतार कोलिग इक सटेंगा में होची लगती है झाल गाज़ ने कई ने त피री 나एज़ एम एक जाली वहती पाश्टiğ एंच में है कर दो कर दो, मैं आपने करल जान गवर कर दोग दाहित कि आपका ना ना गोल आल, अब आक्या, ना भेला बूल, कि अजा वरे नहीं, दिए मैं आपका, मैं इंद और क्यों सर, मैं गलड नहीं थाकरणा किए अब में अजले हैं एमद जनरल जियावुल HQ की सरकार ने रेक्रास को यहां की हर जेल का मौईना करने की जाज़त दे दिये जियावुल HQ؟ मुट्नू का क्या हुआ? पाकस्तान में सरकार बदल चुकी है कैप्टिन मिलिटरी रूला चुका है जनरल जियावुल windows की सरकार ने रेट्रोस को यहां की हर जेल का मौइना करने की जाहज़त दे दिये और खुले तोर पर कहा है कि शिमला समझोता के तहट 71 की लड़ाई के सारे हिंदुस्तानी फोजी लटाया जा चुके हैं और इस वक्त पाकिस्तान के किसी भी जेल में हिंदुस्तान का कोई भी फोजी मौजूद नहीं है इस तरह के बेबुनियाद और गैर जिम्मेदाराना इंजाम लगाने के पहले हिंदुस्तान को पांच बार सोचना चाहिए इसका मतलब साज है मतलब यह कि रेड क्रोस पाकिस्तान में इस वक्त मौशूद है और इन्हें डरे कि वो लोग यहान आज है बॉर्डर पर टेंशन बड़ी है और हम बॉर्डर के बहुत ही नस्दीक है पांगने का अटेम्ट एक बार हमारी तरब से हो चुका है और यह लग तसली करना चाहते हैं कि जब तक हमें आप रहें दूसरा ना हो लेड क्रोस के पाकिस्तान से निकलने के साथ ही यह कैम खत्म कर दिया जाएगा और हमें वापस उसी जगे पहुचा दिया जाएगा जहां से हम आये थे और दुनिया को मालूमी हो पाएगा कि हम पाकिस्तान के जेलों में साथते हुए कब मर खब गए मगर ऐसा हो नहीं सकता मुझे बुरा भरोस है यह लोग हमारा ख्याल रख रहे हैं और इतना बड़ा जूट नहीं बोल सकते मेरे ख्याल से इनकी इमानदारी पे शक करना बहुत बड़ा पॉप होगा सर्थ मुझे पूरा यकीन है कि यह लोग अपनी कही भी बात को अमल में लाएंगे और हमें वापस हिंदुस्तान पहुशार राशार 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 किया सुना तुम्हें सर जिस पर हमको शक्ता सर क्या तर जिस पर आपको शक्ता सर सर्थ तो मथच्चक यह निए बार करने को पवाताय बार को शचकते सर बस बाड़े है मद्म पहुचने के पहले हिए सर में भागने के बारे में सोच्चक यह सर अ कि क पाद आपको सबसे पहले जिस जीस के जरूत पड़ेगी उजी है सर छोड़ा दूनका थाक्यू सार इस अगबाल कुझ अला देना है मात पर बाहर किसीगो इस बात के कानो कान खाबर नहीं होनी होनी चाहिए अर एक मातला कि measures हमारे पर उक्ग है हमारी पास वक्त बहुत कम है जो करना है कल सही करना है कल से किन सर आज से क्यों नहीं अभी से क्यों नहीं क्या मतलए सर सर आप transition as a पूटग्राफ में यह सर सर क्मात है करना कि सर पो जाच जगा का नाम था जानो मज़ित थी पास, आम थेक्लिक रीम्स, आहां करीम्स, सर्थ यह लोगे कि गृुप फोटिग्गरफ चाहने था सर्थ ये सर्थ प्लीज सरे क्रिक्ष ट्रेस प्लीज शोर अम बेर यो तूफ फोर्म सर्थ आम फ्लीज ए अम फ्लीज आ दैली सर्थ नियो श्रीनेगर का सर कभी आया बुस्टरफ